Guys, welcome to ITI teaching. आज हम जानेंगे मेजरमेंट एंड मेजरिंग टूल के लेक्चर नंबर फोर में कैलिपर्स के बारे में। हमने आपको पिछले लेक्चर में जो क्लियर कराया था, स्टील रूल के बारे में क्लियर कराया था, उससे आपको काफ़ी डीप में जानकारी मिली होगी कि स्टील रूल है क्या और उसके बारे में कैसे उसके टाइप्स हैं, कैसे उसको मेजरमेंट किया जाता है, तो वो आपको क्लियर हो गया होगा। और आज हम उसी पे आधारित चैप्टर है, क्या नाम है, कैलिपर्स के बारे में। कैलिपर्स के बारे में जानेंगे। कैलिपर का भी प्रयोग देखिए क्या करते हैं, पहले डायरेक्ट मेजरिंग जो हमने स्टील रूल में आपको बताया था, डायरेक्ट मेजर यानी कि किसी कंपोनेंट या जॉब को, सपोर्ट that आपका ये जॉब है और हमको यहाँ से यहाँ तक इसकी लेंथ को मापना है, तो हमने क्या किया, स्टील रूल को लगाया और उसको माप को पता कर लिए और तुरंत पढ़ लिए कि ये साइज हमारी सपोर्ट that या बीस एम एम की लेंथ में साइज है। इतना क्लियर हुआ। और कैलिपर्स के बारे में क्या जानते हैं, कैलिपर है क्या कि कैलिपर के द्वारा हम साइज को तुरंत हम क्लियर नहीं कर पाते हैं, डायरेक्ट मेजर नहीं कर पाते हैं। ये इनडायरेक्ट मेजरिंग है। इनडायरेक्ट मेजरिंग से आप क्या समझते हैं, इनडायरेक्ट मेजरिंग से ये है कि किसी भी जॉब को हम तुरंत माप नहीं सकते, उसके लिए किसी और मेजरिंग टूल की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके बारे में आज हम जानेंगे और उसके टाइप्स जानेंगे, उसके साइज को कैसे लिया जाता है और क्या क्या उसके यूज हैं, उसके बारे में आज हम जानेंगे। तो चलिए पहले हम इसको जानते हैं, इंट्रोडक्शन जानते हैं, कैलिपर क्या है, क्या इंट्रोडक्शन। जैसे कैलिपर्स, कैलिपर क्या है, एक प्रकार का इनडायरेक्ट मेजरमेंट टूल है जिसके द्वारा किसी जाब का लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, व्यास इत्यादि चेक किया जाता है। इसको माप लेने के बाद हम स्टील रूल की सहायता से माप को क्लियर कर पाते हैं। डियर फ्रेंड्स, तो अब इतना क्लियर हुआ होगा आपको इसके इंट्रोडक्शन में। अब चलते हैं मटेरियल के बारे में, मटेरियल जान लेते हैं, मटेरियल है क्या। मटेरियल से आप ये समझिए कि जैसे किसी भी मेजरिंग टूल का मटेरियल बहुत डिपेंड करता है कि वह किस धातु का मटेरियल बना है। इस पे कई दफ़े कितने क्वेश्चन बन चुके हैं कि मटेरियल से आप क्या समझते हैं, मटेरियल होता क्या, कौन सा मटेरियल किस धातु का बना है, तो इससे जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे इस जो है कैलिपर है, कैलिपर आपका क्या करते हैं कि हाई कार्बन स्टील या माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। आप लोग देख रहे होंगे हाई कार्बन स्टील या माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। हाई कार्बन स्टील से क्या समझते हैं आप और माइल्ड स्टील से क्या समझते हैं, इस चीज़ को क्लियर होना ज़रूरी है। जैसे कि आप हाई कार्बन स्टील क्या है कि हाई कार्बन स्टील एक प्रकार का मेटल है और माइल्ड स्टील भी एक प्रकार का मेटल है। तो इसमें ये चीज़ बता रहा है कि हाई कार्बन या माइल्ड स्टील दो चीज़ बता रहा है, आप लोग को दोनों चीज़ क्लियर होना जरूरी है। जैसे कि हाई कार्बन क्या करते हैं, हाई कार्बन का जब आपका बना रहेगा कैलिपर तो उसको क्या करेंगे, हार्ड और टेम्पर करेंगे, और जब माइल्ड स्टील का बना रहेगा कैलिपर तो उसको क्या करेंगे, केस हार्डनिंग करेंगे। क्यों, ये आपको अगर पढ़े होंगे आप लोग तो देखे होंगे कि दो चीज़ ऑप्शन में देता है कैलिपर्स के दो मटेरियल के बारे में कभी कभी बताता है, माइल्ड स्टील और हाई कार्बन। हमने आपको दोनों चीज़ इसीलिए हमने क्लियर करा दिया कि दोनों मटेरियल क्यों देते हैं। तो जब आपका कैलिपर हाई कार्बन स्टील के बने होंगे तो उसमें क्या होंगे, उस मटेरियल को हार्ड और टेम्पर करेंगे, और माइल्ड स्टील के जब बने होंगे तो उस मटेरियल को केस हार्डनिंग करेंगे। क्यों करेंगे कि जब हार्ड, जब उसमें होता क्या है कि हाई कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा ज़्यादा होती है, जब किसी स्टील स्टील में कार्बन की मात्रा ज़्यादा होती है तो उसको हम हार्ड और टेम्पर करते हैं। और माइल्ड स्टील में क्या होता है कि जब हम किसी मटेरियल में यानी धातु में कार्बन की मात्रा कम होती है तो उसे हम केस हार्डनिंग करते हैं। इसका यही थ्योरी है। तो आप लोग को मटेरियल भी क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं साइज के बारे में। साइज से हम क्या समझते हैं, किसी भी इंस्ट्रूमेंट को वह कितना तक मेजर कर सकता है और उसकी हम साइज का कहाँ से कहाँ तक माप सकते हैं, इसके बारे में भी जानना ज़रूरी है। तो जैसे साइज़ से हम ये समझते हैं कि इसका साइज रिविट या किल के वर्किंग पॉइंट तक की दूरी तक मापा जाता है। ये प्राय 150 से 200 और 300 mm तक पाए जाते हैं। क्या होते हैं, 150 mm से 200 mm और 300 mm तक पाए जाते हैं। तो आपको इतना एक क्लियर हुआ होगा। अब चलते हैं आगे देखते हैं। बता रहा है कि इसका जो साइज होता है हमको रिविट या किल के वर्किंग पॉइंट के सेंटर तक मापा जाता है। रिविट या देखिए, आपको मैं एक आउटसाइड कैलिपर के बारे में अब फिगर के माध्यम से क्लियर कर रहा हूँ। आप लोग स्क्रीन पे भी देख रहे होंगे कि क्या है आउटसाइड कैलिपर के फिगर, और मैं उसके साइज को कहाँ से कहाँ तक लिया जाता है, कई दफ़े पूछा जाता है एग्जाम में, तो मैं आपको बता दूं। देखिए आपका ये रिविट है और आपका ये वर्किंग पॉइंट, ये यहीं से हम क्या करते हैं साइज को मापते हैं। जैसे आप यहाँ रिविट है और रिविट से वर्किंग पॉइंट जहाँ तक आप जाब को मापते हैं, तो ये कभी भी साइज इसका हम रिविट से वर्किंग पॉइंट तक की दूरी तक लिया मापा जाता है, चाहे वो जो भी कैलिपर्स हो, चाहे आपके इनसाइड कैलिपर हो और चाहे आपके जैनी कैलिपर हो, चाहे जो भी कैलिपर है। मैं आपको क्लियर कर दूंगा आगे अब इसी टॉपिक में कि जैनी कैलिपर, आउटसाइड कैलिपर के क्या-क्या उपयोग हैं। तो आपको साइज़ के पता चल गया होगा साइज़ से क्या लेते हैं। तो साइज़ आपका क्या है, ये आपका साइज हो गया।
यानी रिविट किल के वर्किंग पॉइंट तक की दूरी से हम इसका साइज क्लियर करते हैं। इतना क्लियर हुआ होगा। आगे चलते हैं, जानते हैं टाइप्स के बारे में। टाइप्स होता क्या है, प्रकार के बारे में जानते हैं। कैलिपर के कितने प्रकार हैं, कैलिपर के कितने प्रकार हैं उसके बारे में समझते हैं। कैलिपर के तीन प्रकार हैं, आउटसाइड, इनसाइड और जैनी कैलिपर। तीन प्रकार के कैलिपर हैं। तो चलिए हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। आउटसाइड कैलिपर क्या है उसके बारे में जानते हैं। Outside कैलिपर क्या है, इस प्रकार के कैलिपर में हम आपको बता रहे हैं कि आउटसाइड कैलिपर, इस प्रकार के कैलिपर में कैलिपर के द्वारा किसी जाब के जाब को बाहरी माप लिया जाता है और इसकी टांगें जो हैं अर्धगोलाकार में अंदर की तरफ मुड़ी मुड़ी होती हैं। इसके द्वारा किसी जाब की लंबाई, चौड़ाई, मोटाई और व्यास का माप लेते हैं। इतना क्लियर हो रहा होगा। आगे उसमें स्क्रीन में आपको दिख रहा अभी होगा कि आउटसाइड कैलिपर का साइज क्या है और आपका आउटसाइड कैलिपर का फिगर क्या है, ये दिख रहा होगा। अब चलते हैं, इसका हम समझा देते हैं आपको आउटसाइड कैलिपर होता क्या है। ये देखिए आपका जो फिगर में दिखाया गया है ये है Outside CALIPERS, ये Outside CALIPERS है। इसके द्वारा क्या करते हैं, किसी जाब का, जैसे आपका सपोर्ट दैट ये जाब है, तो किसी जाब का क्या करते हैं हम, लंबाई और क्या बोल रहा है, ऊंचाई और चौड़ाई, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और मोटाई, और किसी सिलिंड्रिकल जाब का व्यास मापते हैं। ये आपका सिलिंड्रिकल जाब है, हमको इसका व्यास मापना है, तो क्या करेंगे, इस आउटसाइड कैलिपर के द्वारा हम ले लेंगे। आप लोग मेजर करने का भी तरीका आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि आउटसाइड कैलिपर के द्वारा कैसे मेजर करते हैं। तो आगे आप नेक्स्ट टॉपिक में देख लेते हैं Inside CALIPERS के बारे में क्या है। Inside CALIPERS के द्वारा क्या करते हैं, इन Inside CALIPERS के द्वारा किसी किसी जाब की अंदर का माप मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसकी जो लेग होती हैं दोनों बाहर की तरफ मुड़ी होती हैं। आपको Inside CALIPERS का फिगर दिख रहा होगा, तो उसमें हम आपको बताए हैं और अब समझा लेते हैं कि कैसे इस इनसाइड का प्रयोग करते हैं। देखिए ये आपका सपोर्ट दैट inside caliper, ये Inside CALIPERS है। और Inside CALIPERS के द्वारा क्या बता रहा है कि इसका जो है साइज हम किसी अंदर का, जैसे होल है आपका सपोर्ट दैट, आपका कोई चीज़ एक सिलिंड्रिकल जाब है और ये पूरा क्या है अंदर से हालो है, हालो है। तो इसके हमके अंदर का क्या करना है, बोर साइज को पता करना है। तो बोर साइज को पता करने के लिए क्या करेंगे, हम कैलिपर को, इनसाइड कैलिपर को यहाँ पे लगाएंगे और लगाने के बाद क्या करेंगे, उसको हम जितना माप खुला है वह माप को फिर हम स्टील रूल पे रख के हम माप को क्लियर कर लेंगे कि इतना माप खुला है। समझने वाली बात यह है कि इनसाइड कैलिपर में होता क्या है कि आ, इसकी जो टांगे हैं, टांगे जो बता रहा है ये क्या है, देखिए बाहर की तरफ बता रहा है। इसमें क्या था कि अंदर की तरफ मुड़ी हुई है, आपको बताया था आउटसाइड कैलिपर में ये जो भाग थे अंदर की तरफ थे और इसके जो भाग हैं आप लोग देख रहे होंगे बाहर की तरफ हैं, है ना। समझने की बात यही है। तो आप लोग को क्लियर हो गया होगा। अब इनसाइड कैलिपर, अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में जैनी कैलिपर के बारे में। जैनी कैलिपर होते क्या हैं? जैनी कैलिपर, इस प्रकार के कैलिपर की एक टांग सीधी और नुकीली और तेज धार वाली होती है और दूसरी टांग क्या होती है, 12 mm के 90 डिग्री के कोण में रेडियस में मुड़ी होती है। इस कैलिपर को Jenny caliper, hermaphrodite caliper, out आर्डलैक कैलिपर इत्यादि बोलते हैं। इस कैलिपर के द्वारा किसी जाब का गोल सेंटर ज्ञात करते हैं। इसका भी फिगर आपको स्क्रीन पर देख रहा होगा और कैसे माप लेते हैं इसके बारे में हम चल के आपको बताते हैं। सपोर्ट दैट आप देखिए, आपको बता रहे हैं इस चित्र के माध्यम से। ये क्या बताया आपको कि इसकी जो टांगें हैं 12 mm के रेडियस में, यहाँ पे आपको एक चीज़ ये डीपली क्वेश्चन है, 90 डिग्री के कोण पे इधर घूमी होती है और ये जो टांग रहती है ये सीधी होती है। ठीक है डियर फ्रेंड, आप लोग इतना क्लियर फिगर फिगर के माध्यम से हो रहा होगा आपको। क्या करते हैं, जैनी कैलिपर है, इसके द्वारा क्या करते हैं, किसी होल की सपोर्ट दैट आपका होल है, इसका हमका सेंटर पता करना है। तो सेंटर पता करने के लिए क्या करते हैं, हम इस टांग को जो रेडियस टांग रहती है इसको हम यहाँ पे फंसाते हैं और बीच में ये जो तेज और नुकीली धार वाले होते हैं इससे हम किसी जाब का सेंटर पता कर लेते हैं, किसी जाब का हम सेंटर पता कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि किसी जाब का सेंटर पता करना, किसी जाब का मार्किंग करना इत्यादि आसान हो जाता है। इतना क्लियर हो गया होगा और चित्र के माध्यम से देख भी रहे होंगे कि कैसे मार्किंग की जाती है, कैसे इसका सेंटर ज्ञात किए करते हैं। तो आशा करते हैं आप लोग को टाइप्स ऑफ कैलिपर में इतने तीन चीज़ आपको क्लियर हो गए होंगे। अब चलते हैं ज्वाइंट के बारे में समझते हैं। टाइप्स ऑफ ज्वाइंट, ज्वाइंट से आप क्या समझते हैं इसके बारे में समझते हैं। ज्वाइंट यानी जो कैलिपर के जो दोनों लेग को जो ज्वाइंट करते हैं उसमें भी प्रकार हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक फर्म ज्वाइंट होता है, आप लोग देख रहे होंगे, एक स्प्रिंग ज्वाइंट होता है। इसके बारे में एक एक करके समझ लेते हैं। ये भी कई दफ़े एग्जाम में क्वेश्चन घुमा के पूछते हैं, तो मैं आपको डीपली करके एक एक क्वेश्चन को बताता हूँ और उसमें समझाता भी हूँ।
तो अगर आपको कुछ क्वेश्चन में डाउट रहता है और मेरा समझाने का तरीका कुछ आपको अगर नहीं अगर समझ में आता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताया करिए, मैं पूरा प्रयास करता हूँ आपको समझाने के लिए। तो जैसे फर्म ज्वाइंट से क्या समझते हैं और स्प्रिंग ज्वाइंट से क्या समझते हैं, आप ये चलिए फिगर के माध्यम से क्लियर कर देते हैं आपको। जैसे ये आपको देख रहे हैं फर्म ज्वाइंट है। फर्म ज्वाइंट को क्या करते हैं, ये किल को मतलब एक रिविट और एक वार्सल के द्वारा क्या करते हैं, दोनों लेगों को हम क्या करते हैं, ज्वाइंट कर देते हैं। ये फर्म ज्वाइंट कैलिपर है। ये उतना एक्यूरेसी में माप नहीं लेते हैं। इसके द्वारा क्या करते हैं, जो स्प्रिंग ज्वाइंट कैलिपर है ये ज़्यादा शुद्ध माप लेते हैं। अब स्प्रिंग ज्वाइंट से कैलिपर से समझते हैं। देखिए ये जो भाग है यहाँ पे रिविट तो लगा रहता है बीच में और इसके बाद यहाँ पे एक स्प्रिंग लगी रहती है और इसको एडजस्ट करने के लिए एक लंबी सी स्क्रू राड होता है जिसको द्वारा हम नट के द्वारा इसको एडजस्ट कर देते हैं। एडजस्ट करके हम शुद्धता में माप ले सकते हैं। तो इतना तो क्लियर हो गया होगा कि ज्वाइंट, फर्म ज्वाइंट और स्प्रिंग ज्वाइंट होते क्या हैं। एक चीज़ आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूं इसमें कि कभी-कभी ये पूछता है कि इस कैलिपर के द्वारा कितनी तक माप ले सकते हैं, तो आप कितने एक्यूरेसी तक माप ले सकते हैं, अल्पतमांक यानी लिस्ट काउंट क्या है, ये चीज़ भी क्लियर होना ज़रूरी है। तो हम आपको बता दें कि कभी भी कैलिपर के द्वारा एक बटे चौंसठ इंच या एक बटे दो एम एम या zero point five M M size तक हम माप लेते हैं। एक बटे चौंसठ या एक बटे दो एम एम क्या है, सेम वही लिस्ट काउंट है जो हमने आपको पिछले लेक्चर में बताया था स्टील रूल। क्योंकि जब हम इस कैलिपर के द्वारा हम ज़्यादातर प्रयोग हम स्टील रूल की सहायता से करते हैं, तो जो स्टील रूल का लिस्ट काउंट है हमने आपको क्लियर किया था। अगर आप वीडियो नहीं देखें तो जाकर वॉच करके उसकी जानकारी पूरी लीजिए। तो उसी सेम आधारित पे ये भी कैलिपर का लिस्ट काउंट बना है। तो आशा करते हैं आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा ये कैलिपर्स के बारे में और कैलिपर को अच्छे से समझ लिए होंगे। तो पहली बार हमारी चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को अच्छे से जानकारी मिले तो लाइक भी किया करिए। और आगे हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे, नेक्स्ट लेक्चर में यूनिवर्सल बेवल और कॉम्बिनेशन बेवल, बेवल के बारे में बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.